दोस्तों आपके पास होनी चाहिए एक खाली बोरी खाली बोरी का अक्सर एक सिर्ण खुला होता और एक सिर्ण बंद ytasu हम ने जो बंद हिस्सा है उसे भी काटकर खूल देना है तो अब आप देख सकते हैं दोस्तों यह हिस्स रावी खूल गये है और यह सिरफ पहले से खुला हुआ था इसके बाद दोस्तों आप ग्रो बैग जितनी उचाई का बनाना चाहते हैं पांच इंच की उचाई का, दस इंच, बारा इंच की उचाई का इतना आप चाहो उतनी उचाई रखते हैं उसके लिए आपने इस तरह से निशान लगा लेना है जितनी उचाई आप रखना चाहते हैं ग्रो बैग की तो दोस्तों आइता का रेक्टेंगलर ग्रो बैग हम जितनी हाइट का बनाना चाहते हैं उतनी हाइट पर हमने इस तरह से निशान लगाना है बोरी के कोने पर रखते हुए इंची टेप को निशान लगाने के बाद इस तरह से कोनों को आपने पलटना है तो दोस्तों जितनी दूरी तक हमने कोने से निशान लगाये हैं उतनी दूरी तक हमने कोने को उस निशान तक इस तरह से मोड़कर पलट लेना है कोने से मोड़ते वक्त आपने जो निशान पहले लगाये थे वहां तक आपने इस तरह से सीधी लाइन लगा देनी है तो इस कोने में हमने लाइन लगा दी है अब हम इसी तरह से इस तरह भी कोने को पल्टेंगे उन निशान तक जहां पर हमने निशान लगाए है जितनी हाइट का हमें ग्रोबैक बनाना है इस तरह से मोड लेने के बाद हमने फिर से इसी तरह से निशान लगा देना है इस तरह भी इसके बाद दोस्तों हमने इन निशान लगाए हुए पार्ट को काट कर अलग करना है तो इस तरह से आमने दोस्तों एक वाको हमने निशान लगाया था। इसके हमने काट कर अलग कर दिया। इसे तरह से अब में इसको पर भी लगे हुई निशान पर ही जो है काटना है बराबर और फिर उसको भी जो काट कर अलग कर देना है रेक्टैंगलर ग्रो बैक बनाने के लिए हमने बोरी को जिस शेप में काटना था वह लगबग पूरी तरह से कट चुका है बस यहां से आपको जो है और लास्ट में काट देना है तो यहां से काटने पर जो है इस तरह से बोरी हमारी खुल गई है अब बोरी को जो हमने शेप दी है काट ये शेप पुरूत तरह से तैयार है रेक्टेंगलर ग्रोव एक बनाने के लिए ग्रो बेक बनाने की शेप में काट लेने के बार दोस्तों जो निकले हुए सिडें इस बोरी के उन्हें आपने इस तरह से पैलट ना है 1.45 चाहिए आदा-एंच से कम ना रखें अबस्तों और इसके सब्सक्राइब से में। को पलटना है मोडना और खड़ा करना और इस तरह से आपने जो है मिलाकर दोनों सिरों को कोने में सिलाई कर देनी है समझ गए आप इस तरह से आपने सिलाई करनी है तो इससे जो है हमारा ग्रोबैक बनकर तयार हो जाएगा दोनों पार्ट को सिलते समय आपने ये बात ध्यान जो हमने आदा निच गैप रखते हुए सिलाई की है किनारों पर उसको हमने नहीं सिलना है उसको छोड़कर नीचे से सिलाई शुरू करनी है तो दोस्तों हमने चारों किनारों को आपस में मिलाकर सिलाई कर दिये लेकिन अभी जो ये ग्रो बैक की शेप है अच्छी नहीं है हमने इसको और बढ़िया बनाना है उसके लिए दोस्तों हलाकि ये दोस्तों जो पाठ है ये अलग अलग नहीं है इनको जोडने की जोडते ही लेकिन फिर भी हम इस तरह से इसकी किनारे किनारे पर सिलाई करेंगे ताकि जो है एक अच्छी शेप निकल कर आए आप समझ गए होंगे ये फटा हुआ नहीं है कटा हुआ भी नहीं लेकिन फिर भी हम यहाँ पर इस कोने से लेकर इस कोने तक इस तरह से सिलाई कर देंगे सीधी ताकि इसकी जो शेप है बहुत अच्छी बने और जो इसका बोटम पार्ट काफी अच्छा रहे अब आप देखिए दोस्तो अभी जो हमारा ग्रोब बैग पहिले की ज्यादा सुन्दर दिखाई दे रहे क्योंकि हमने दोस्तो बोटम में भी किनारे किनारे पर चारोतर तरफ सिलाई कर दी है और उपर तो पहले ही पहले ही कर दी थी सबसे पहले शुरू में ही अब दोस्तों आपको चाहिए इस तरह की बांस की छड़ बांस की हुए फिर किसी भी तरह की छड़ो जो हमने उपर सिले थे सिरे आदा इंच का गैप रखते हुए उनमें हमने इस तरह से इनको डाल देना है थाकि ग्रो बैग जो एकदम सीधा रहे तो अब ही आप दोस्तों देखिए और बताईए ये ग्रो बैग आपको कैसा लगा रहा है एक्टेंगलर ग्रो बैग जिसकी जो लंबाई है वो दोस्तों दो फीटा और चोडाई में जो है ये डेड़ फीट है तो दोस्तों बहुत जादा व्यास बन जाता है किसी भी तरह की वेजीटेवल को ग्रो करने के लिए और दोस्तों इसके बाद आपको जो इसके बोटम में किनारे किनारे पर ग्रोल बीज़ ड connects जोरूर happy gardening